दोस्तों नमस्कार, हम इस वीडियो में एक्सेल की हेल्प से एक प्रॉब्लम सॉल्व करने जा रहे हैं। प्रॉब्लम इस प्रकार से है, मान लीजिए जैसे आपके पास बहुत से लोगों के नाम एक डेटाबेस के रूप में एक्सेल की शीट में है। यहाँ पर मेरे पास 500 लोगों के नाम लिखे हुए हैं। ये किसी भी प्रकार का कोई भी डेटाबेस हो सकता है। अब मुझे जानना है कि इसमें सिंह नाम के लोग कितने हैं, कितने इसमें कुमार हैं, कितने इसमें शर्मा हैं। तो स्पेसिफिक टेक्स्ट के आधार पर काउंट करना है। अब आप देखिए रामदीन वर्मा, इसी प्रकार विक्रम सिंह, बीच बीच में सिंह है। इस तरह से मैनुअली मैं काउंट करूंगा तो जैसे सिंह मुझे काउंट करने हैं तो इस तरह करना मतलब मैनुअल काउंटिंग है। हम एक्सेल की हेल्प लेते हैं। इसके लिए हम यहाँ पर लिख लेते हैं काउंट सिंह लिस्ट और यहाँ पर हम फॉर्मूला लगाएंगे equal to C O U N T count if, उसके बाद आपने ये आपने टाइप करना है इस तरह से और कीबोर्ड से ही ब्रैकेट शुरू किया। इसके बाद आपने रेंज में बी टू लिखना है, बी टू, और लास्ट जो इस रेंज में है वो है बी फाइव हंड्रेड वन। ये वाली रेंज का एड्रेस हमने दिया बी टू से लेकर के बी फाइव हंड्रेड वन। अभी हमने 500 तक लिया है, आपकी जहाँ तक हो सकता है उसका एड्रेस आप ले लें। इसके बाद आपने कॉमा लगा लेना है और यहाँ पर आपने इन्वर्टेड कॉमा में लिखना है S I N G H Singh, inverted comma close किया, ब्रैकेट क्लोज किया। आप जब ऐसा करेंगे तो कोई भी रिजल्ट नहीं आ रहा है, क्योंकि सिंह जो है अगर सिंगल लाइन में कहीं होता तो डेफिनेटली रिजल्ट आता। ये तो जैसे विक्रम सिंह है या गुरमीत सिंह है, दो शब्दों के साथ बना है। इसके लिए आप क्या करें, आप सिंह के साथ शुरू में और आखिर में इन्वर्टेड कोमा के बीच में देखिए जहां स्टार्ट हो उसके बाद और क्लोजिंग से पहले स्टार लगा दीजिए। तो यहाँ पर 34 सिंह है। दोस्तों सिंह के लिए तो हो गया। इसी प्रकार शर्मा देखना चाहें तो आप शर्मा का अलग से बना सकते हैं। शर्मा, यहाँ पर फिर से आपको फॉर्मूला लिखना है count if bracket start, range में आपने बी टू से लेकर के बी फाइव हंड्रेड वन कॉमा, यहाँ फिर से आप inverted comma star S H A R Sharma और उसके बाद इन्वर्टेड कॉमा क्लोज और bracket close, enter. Sharma eight हैं। दोस्तों इस तरह करेंगे तो ये तो हर बार फॉर्मूला लिखना पड़ रहा है। क्यों ना हम ऐसा करें कि एक बार में ही हम करें, सिंह, वर्मा, शर्मा जो भी देखना चाहे आ जाए। तो दोस्तों इसके लिए क्या करेंगे हम, इसको मैं डिलीट करके एक बार में ही बता रहा हूँ। यहाँ पर हम लिख देंगे क्राइटेरिया और यहाँ लिख लेंगे हम count. यहाँ पर हम फॉर्मूला लगाएंगे equal to count if bracket start, range में अपने बी टू से लेकर के बी फाइव ज़ीरो वन तक मैं ले रहा हूं क्योंकि मेरा डेटा यहीं तक है। आपका डेटा इससे ज़्यादा तो आप रेंज ज़्यादा लीजिए, कॉमा, और यहाँ पर आपने एड्रेस दे देना है सी टू का और उसके बाद ब्रैकेट क्लोज। अब दोस्तों यहाँ पर आपको लिखना है स्टार सिंक। स्टार लगाना शुरू और आखिर में भूलना नहीं है आपको, क्योंकि स्टार जो बता रहा है कहीं भी टेक्स्ट होगा उसको ये खोज लेगा। अब एक शर्मा है तो आप यहाँ पे लिखेंगे शर्मा स्टार के साथ आ गया एट। आपको कुमार देखने कितने हैं तो आप कुमार लिखेंगे स्टार के साथ 57। इसी प्रकार आपको वर्मा देखने हैं कि इस लिस्ट में हमारे पास कितने वर्मा हैं। इसी प्रकार से आप शर्मा देखें, वर्मा देखें, कुमार देखें, सिंह देखें, बहुत आसान है। कोई भी टेक्स्ट होगा, ये उदाहरण के लिए हमने टेक्स्ट ली है, आपका किसी बड़े डेटाबेस में अलग-अलग प्रकार से डेटा हो सकता है। दोस्तों फॉर्मूला आसान है, इसको एक बार आप ट्राई करें। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो please like, subscribe and share the channel.